हे गाइस, क्या आपको भी टेंस समझ में आते लेकिन टेंस की प्रैक्टिस नहीं हो पाती है? इट मीन्स आपको टेंस अच्छे से समझ में आते हैं लेकिन आपको टेंस पहचानने में आज भी प्रॉब्लम होती है। तो गाइस डोंट वरी, आज मैं आपके सामने 10 एग्जांपल लेके आया हूं और मैं आपको आज प्रैक्टिकल तरीका बताऊंगा, प्रैक्टिकल मेथड्स बताऊंगा how to identify the tenses. और मैं आपको सारे के सारे एग्जांपल इस वीडियो में प्रैक्टिकली और बोलते हैं ना कि लाइव सॉल्व करके बताने वाला हूं। So without wasting our time let's get started. So basically guys, today we are here in English speaking course. It's our 47th day. Guys, आज हमको 47 दिन हो चुके हैं इस इंग्लिश स्पीकिंग के कोर्स को मीन स्टार्ट किए। So the thing is that कि आज हम क्या देखने वाले, टेंस की प्रैक्टिस देखेंगे। आपको मैं एक चीज बता दूं, अगर आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हो तो गाइज मैंने ऑलरेडी 46 डेज में टेंस को पढ़ाया हुआ है, एक एक टेंस को इंडिविजुअल पढ़ाया हुआ है, डिटेल्स में जाके पढ़ाया हुआ है। अगर आपने वो सारे वीडियो ना देखे हो तो गाइज आप पहले जाके वो वीडियो देखिए, because it is the advance topic. अगर आपको टेंस समझ में आते हैं लेकिन पहचानने में प्रॉब्लम होती है तो आज का सेशन आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंप्रेसिव होने वाला है। सो गाइज वीडियो के एंड तक बने रहना, वीडियो को पूरा देखना है आपको। सो, हम गाइज एक एक एग्जाम्पल सॉल्व करके और ट्राई ये करते हैं और फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये प्रैक्टिकल मेथड होती क्या है, किस तरह से टेंस को पहचाना जाता है। सेंटेंस बनाने की बात नहीं है यहाँ पे, खाली टेंस पहचानने की बात है। How to identify you know like tenses. So it's called identification of tenses. So first sentence, मैं रोज 4 बजे उठता हूं। गाइस एक चीज आप दिमाग में बिठा लो, जो भी आप सेंटेंस, जब भी आप इंग्लिश स्पीकिंग करते हो या किसी से इंग्लिश में बातें करते हो, तो जो आप सेंटेंस हिंदी में सोच रहे हो अपने ब्रेन में या फिर कभी लिखा हुआ ट्रांसलेट कर रहे हो, तो टेंस को पहचानने के लिए सबसे जो पहली प्रायोरिटी है वो आपको किसको देनी पड़ेगी गाइस? वर्ब को। किसको? वर्ब। वर्ब का मतलब क्या होता है? What is the meaning of verb? तो guys verb means action, any mental और फिजिकल एक्टिविटी। मैंने इसका भी एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे, दे दूंगा, आप जाके इसको देखना गाइस, डिटेल में बताया हुआ है। तो वर्ब का मतलब होता है फिजिकल और मेंटल एक्टिविटी। तो कोई भी सेंटेंस अगर आप पढ़ते हो तो आपका फोकस किस पे होना चाहिए? वर्ब पे। आपको टेंस पहचाना है तो अगर आपने वर्ब को पकड़ लिया और ये समझ लिया कि इस वर्ब में काम हो रहा है, पूरा हो गया है, चल रहा है, होना बाकी है, या हो चुका है लेकिन स्पेसिफिक टाइम है, या हो चुका है लेकिन अनस्पेसिफिक टाइम है, तो गाइज आप टेंस को इजीली पहचान लोगे, इजीली। सो फर्स्ट सेंटेंस मैंने लिखा है, मैं रोज 4 बजे उठता हूँ। गाइज इसमें मेरा वर्ब क्या है? तो वर्ब होता क्या है जनरली? तो वर्ब का मतलब होता है कोई भी मेंटल और फिजिकल एक्टिविटी। और गाइज ये बहुत चीज़ यू नो ज़्यादातर देखा गया ऐसा कि हिंदी का कोई भी सेंटेंस आप उठाओ, ज़्यादातर सेंटेंस में जो लास्ट में वर्ड लिखा होगा हिंदी में, क्या गाइस, जो लास्ट में वर्ड लिखा होगा हिंदी में वो आपका क्या होने वाला है, तो वही आपका होने वाला है क्या गाइस, वर्ब। जनरली वही क्या होगा गाइस, आपका वर्ब होता है। तो ये मैंने आपको एक हिंट दे दी है कि कोई भी सेंटेंस दुनिया का उठा लो, हिंदी वाक्य के लास्ट में जो जनरली वर्ड लिखा होता है ना, 99% चांस है वो आपका वर्ब होगा। तो ये आपको हिंट मिल गई। तो गाइस मैं रोज 4 बजे उठता हूँ, इसमें मैं काम क्या कर रहा हूँ, वर्ब क्या है मेरा, क्या हो रहा है मैं, तो मैं क्या कर रहा हूँ गाइस, काम हो रहा है मेरा, फिजिकल एक्टिविटी हो रही है उठने की। सोते हैं हम, सोने के बाद क्या करते हैं, उठने का काम करते हैं। उठने का हमारा क्या हो रहा है, वर्ब हो रहा है, एक्टिविटी हो रही है। तो ये हमारा क्या बनेगा, ये बनेगा वर्ब। डन। अब इसमें क्या लिखा है, मैं रोज 4 बजे उठता हूँ। तो गाइस मुझे आप ये बताओ, क्या मैं एक दिन की बात कर रहा हूँ या रोज की बात कर रहा हूँ? तो ऑब्वियसली सिंपल सी बात है सर, आप एक दिन की बात नहीं कर रहे हो, आप रोज की बात कर रहे हो, क्योंकि इसमें रोज लिखा हुआ है। लेकिन गाइस इसमें रोज कभी-कभी लिखा भी हो सकता है और कभी-कभी नहीं भी लिखा हो सकता। कभी-कभी ये खाली इतना भी आ सकता है, मैं 4 बजे उठता हूँ। तो रोज लिखा हो या ना लिखा हो, बात तो मैं रोज की कर रहा हूँ। मतलब ये क्या है, मेरी हैबिट है, एक दिन की बात नहीं है। तो आपको मैं बता दूं, प्रेजेंट हैबिट बताने के लिए, मीन्स रेगुलर एक्शन बताने के लिए, जब हम रेगुलर एक्शन बताते हैं तो रेगुलर एक्शन बताने के लिए कौन सा टेंस यूज करते हैं, तो टेंस यूज करते हैं simple present tense. Regular action के लिए क्या आता है, सिंपल present tense, राइट। तो इस तरह से ये पहला वाक्य जो होगा वो कौन से टेंस का है गाइस, ये है सिंपल present tense. तो इसका आंसर क्या बनने वाला है, I wake up at 4 o'clock every day, right. तो गाइस वीडियो के एंड तक बने रहना, मैं एक एक सेंटेंस को इस तरह से डिटेल में पढ़ाने वाला हूँ, इस तरह से आपको पहचानना सिखाऊंगा। क्योंकि होता क्या है, पढ़ा तो हर कोई लेता है टेंस को, लेकिन जो स्टूडेंट की तरफ से जो प्रॉब्लम आती है, जो हमने ऑब्जर्व की है, वो क्या होती है स्टूडेंट की तरफ से कि सर आपने पढ़ा तो लिया, हम समझ भी गए, लेकिन जब हम खुद से खोजने की कोशिश करते हैं या खुद से ढूंढने की कोशिश करते हैं तो हमको टेंस मिलता ही नहीं है। तो गाइस वीडियो के एंड तक बने रहना, मैं एक एक सेंटेंस को सॉल्व करके बताऊंगा। अब हम देखते हैं सेकेंड एग्जाम्पल। कल हमने सलार मूवी देखी। गाइस आप सबको पता है ट्रेंडिंग में मूवी चल रही है और नई मूवी भी आई है, तो ऑफकोर्स हमने भी कल क्या देखी थी, सलार मूवी देखी। अब इसमें गाइस बात क्या हो रही है, इसमें वर्क क्या है, काम क्या हो रहा है, मैं, मैंने क्या काम किया कल, क्या काम क्या किया आखिर, तो मैंने काम क्या किया है, देखने का। तो देखो लास्ट में लिखा हुआ है देखी, डन। तो इसमें गाइस ये जो वर्ब है देखी यानी कि सी, तो देखने का काम हो रहा है या पूरा हो गया गाइस, कम ऑन, इसमें देखने का काम हो रहा है या पूरा हो गया है। तो पहला क्वेश्चन निकल के, जो सॉल्यूशन निकल के आएगा वो क्या है कि सर हमने कल मूवी देखी, मतलब देखने का काम तो पूरा हो गया है। अब देखो क्या इसमें टाइम दिया हुआ है? कल, यानी कि यस्टरडे की बात हो रही है। तो याद करो हमारा concept guys, simple past tense कहता है action is done but the time is specified. जब एक्शन पूरी हो गई हो और ये बताया हो आपको कि कब पूरी हुई थी, टाइम स्पेसिफाइड किया हो, तो वो कौन सा टेंस होता है? Simple past tense. मैंने इस पे भी एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, simple past tense, present perfect tense और पास्ट परफेक्ट टेंस, इन तीनों में आखिर क्या डिफरेंस है। तो गाइज ये क्या कहता है, time is specified and the action is done. तो कौन सा टेंस आएगा? तो टेंस आएगा सिंपल past tense, राइट। तो इसका आंसर क्या बनेगा? We we saw the Salaar movie yesterday और we saw Salaar movie yesterday, right. तो ये था गाइस हमारा सेकेंड एग्जाम्पल। अब हम बात करते हैं थर्ड एग्जाम्पल की। थर्ड एग्जाम्पल क्या कहता है? तो थर्ड एग्जाम्पल है वह कल आएगा। ध्यान से सुनना, वह कल आएगा। गाइस सबसे पहले आपको क्या पहचाना है, वीडियो को पोस्ट करो और आप पहले खुद से पहचानो, आइडेंटिफाई करो और कमेंट बॉक्स में आप मुझे लिख के बताओ कि टेंस कौन सा है, राइट। फिर आप वीडियो को प्ले करना और मैच करना, क्या आपका और मेरा आंसर मैच हो रहा है। तो वह कल आएगा, काम क्या हो रहा है इसमें, फिजिकल और मेंटल एक्टिविटी कौन सी है, तो आने की। तो गाइस वह कल आएगा मतलब क्या आ गया है या आना बाकी है? तो आना बाकी है, अभी एक्शन हुई नहीं है। तो जब एक्शन होनी बाकी होती है, यानी कि फ्यूचर में होती है, भविष्य में होती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? Simple future tense. क्या बोलते हैं गाइस? Simple future tense. क्यों? क्योंकि ये फ्यूचर की बात कर रहा है, गागेगी की बात कर रहा है ना, अभी होना बाकी एक्शन हुई नहीं है। तो इसका आंसर क्या बनेगा? वह कल आएगा, he will come tomorrow, right. क्या बनेगा? He will come tomorrow. तो ये था गाइस थर्ड एग्जाम्पल। अब हम ऐसे ही गाइस बढ़ते एक आगे एग्जाम्पल की तरफ, और वो क्या लिखा हुआ है, वह मेरी बात नहीं सुन रहा है। गाइस ये सेंटेंस थोड़ा सा मैंने जानबूझ के लंबा रखा है, क्योंकि अक्सर आपकी तरफ से कई बार ये डाउट भी देखने को मिला है कि सर अक्सर हम छोटे-छोटे सेंटेंस तो बना लेते हैं, लेकिन जब बड़ा वाक्य आता है, बड़ा सेंटेंस आता है, तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि शुरुआत कहाँ से करें। तो गाइस वह मेरी बात नहीं सुन रहा है, अब मुझे इसमें बताओ काम मतलब क्या है? तो सुनने का, जो वो नहीं कर रहा है, मतलब कोई ऐसा काम जो कर रहा है या नहीं कर रहा है, इट डजेंट मैटर, हमको पॉजिटिव सेंस ही लगाना है। काम क्या हो रहा है? तो सुनने का, जो वो सुन नहीं रहा है। ओके, अब मुझे एक बात बताओ, वह मेरी बात नहीं सुन रहा है, जब भी आप ये सेंटेंस बोलते हो तो गाइस मुझे इतना बताओ, ये एक्शन लाइव होती है, लाइव आपकी आंखों के सामने हो रही है? तो हाँ, यस, ये लाइव एक्शन है। जैसे मान लो आप आप सब क्लास में बैठे हो या कंपनी में बैठे हुए हो, आपने किसी एम्प्लॉयज़ को काम बताया या आई मीन स्टूडेंट को कुछ बोला और वो आपकी बात नहीं सुन रहा, तो आप तुरंत तुरंत सर को क्या बोलते हो, सर देखो वो मेरी बात नहीं सुन रहा है। मतलब एक्शन लाइव हो रही है, आंखों के सामने वो घटना घट रही है।
राइट। तो वह मेरी बात नहीं सुन रहा है, एक्शन लाइव है यहाँ पर, राइट। तो जब एक्शन लाइव होती है ना तो टेंस कौन सा आता है? कंटिन्यूअस टेंस। सुन रहा है यानी कौन सा टेंस होगा? Present continuous tense. तो गाइस लाइव एक्शन बताने के लिए क्या आता है? Live action. तो लाइव एक्शन बनाने के लिए आता है, सॉरी uh, क्या आता है? Present continuous tense. And for your kind information, इस कंटिन्यूअस को प्रोग्रेसिव भी बोलते हैं, प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस। तो गाइज वह मेरी बात नहीं सुन रहा, इसका इंग्लिश क्या बनेगा? तो इसका इंग्लिश बनेगा he is not listening me या he is not listening to me, right. तो ये था गाइस हमारा फोर्थ नंबर का एग्जाम्पल। अब हम बात करते हैं फिफ्थ नंबर की एग्जाम्पल की। क्या कहता है? राघव कल रो रहा था, राघव कल रो रहा था। गाइस सबसे पहले क्या पहचाना मुझे? तो सबसे पहले मुझे पहचाना है वर्ब। वर्ब यानी कि काम। काम क्या हो रहा है? तो वो क्या कर रहा था कल? रो रहा था। रोने का भी काम होता है गाइस, इसको भी एक्शन गिनते हैं। तो रोना यानी क्या होता है? तो रोना यानी होता है क्राई, यानी कुछ काम इसमें हो रहा था, वो क्या? रो रहा था। तो सेंटेंस पढ़ के क्या लग रहा है, ये क्रिया अभी चल रही है या पास्ट में चल रही थी? मतलब अभी चल रही है, हाँ या ना? तो आंसर होगा नहीं सर, अभी नहीं चल रही है। वह कल, राघव कल रो रहा था। अभी रो रहा है क्या? नहीं, अभी नहीं रो रहा है, कल रो रहा था। यानी एक्शन तो लाइव थे, लेकिन कब थी ये? पास्ट वाली लाइव एक्शन थी। तो जब पास्ट वाली लाइव एक्शन होगी तो गाइस हमारा टेंस कौन सा बनेगा? Past continuous tense. तो ये कौन सा टेंस बन के आ गया? Past continuous tense. तो पास्ट कंटिन्यूअस टेंस क्या बोलता है कि एक्शन लाइव होती है लेकिन लाइव पास्ट, पास्ट लाइव। तो राघव कल रो रहा था, तो आंसर क्या बनेगा? Raghav was, Raghav was crying yesterday. Guys continuous tense में हम वर्ब का आईएनजी फॉर्म लगाते हैं, आप सबको पता है, चाहे प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो या पास्ट कंटिन्यूअस हो। तो राघव वॉज क्राइंग यस्टरडे। तो ये था इसका फाइव नंबर का एग्जाम्पल। गाइस वीडियो को आप बीच में छोड़ के मत जाना प्लीज़ यार, क्योंकि वीडियो हो सकता है थोड़ा सा बड़ा हो। वो बड़ा होने का रीज़न ये है कि मैं इसको डिटेल में बता रहा हूँ। इससे पहले आपने कभी ऐसे सॉल्व आउट नहीं किया होगा गाइस प्रैक्टिकली, या आपने खुद किया हुआ है काम, लेकिन आज मैं आपको एक्चुअली मेथड दे रहा हूँ, एक मॉडर्न मेथड दे रहा हूँ, एक तरीका बता रहा हूँ कि इस तरीके से आपको सेंटेंस को पहचानना है, इस तरीके से आपको टेंस को पहचानना है। तो अगर आपने इस वीडियो को पूरा देखा ना गाइस, जिंदगी भर की जो प्रॉब्लम है ना जिससे आप जूझ रहे हो टेंस पहचानने की, IDENTIFICATION of tenses, गाइस ये सॉल्व हो जाएगी आपकी प्रॉब्लम। डन। ओके, सिक्स नंबर का एग्जाम्पल क्या कहता है, हमने होमवर्क कर लिया है, तो गाइस इसमें काम क्या है? तो होमवर्क करने का, होमवर्क लिखने का चल रहा है या हो गया है, बोलो। इसमें काम हो गया है ना कि बाकी है? तो होमवर्क कर लिया है मतलब पूरा हो चुका है। तो गाइस वर्ब क्या है? होमवर्क करना। तो इसमें बनेगा द एक्शन इज कंप्लीटेड। लेकिन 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 क्या इसमें बताया है कब हुआ है पूरा होमवर्क? हमने होमवर्क पूरा कर लिया है लेकिन बताया कब किया है? नहीं, मतलब टाइम क्या है? अनस्पेसिफाइड है। टाइम इज अनस्पेसिफाइड। तो गाइज याद करो, जब टाइम अनस्पेसिफाइड होता है तो कौन सा टेंस लेते हैं हम? तो हम लेते हैं present perfect tense. क्या? Present perfect tense. अब अनस्पेसिफाइड यानी present perfect tense. और आगे हमने देखा था सेकंड नंबर के एग्जांपल में, हमने कल सलार मूवी देखी, यहाँ पे भी एक्शन पूरी है लेकिन यहाँ पे टाइम स्पेसिफाइड है, टाइम दिया हुआ है, तो ये बनता है सिंपल Past Tense. लेकिन टाइम नहीं दिया हो तो बनेगा present perfect tense. एक और एग्जांपल मैं यहाँ पे गाइस बताना चाहूंगा, सिंपल पास्ट और प्रेजेंट परफेक्ट, स्पेसिफाइड और अनस्पेसिफाइड को लेकर। अगर मुझे बोलना है आ, मैंने खाना खा लिया, लेकिन ब-, मैंने बताया कब खाया ऐसा नहीं, मैंने टाइम नहीं बताया, तो क्या है? अनस्पेसिफाइड है। तो टेंस कौन सा होगा? Present perfect tense, राइट। लेकिन मुझे अगर बोलना है मैंने दो बजे खाना खाया, तो यहाँ पे क्या है? टाइम स्पेसिफाइड है, इसलिए बनेगा सिंपल Past Tense. तो गाइज इसका एग्जांपल में आंसर क्या बनेगा? हमने होमवर्क कर लिया है तो वी हैव डन होमवर्क। क्या बनेगा? We have done homework. Is it clear guys? अब हम बढ़ते हैं सेवन नंबर के एग्जाम्पल की तरफ। आगे क्या लिखा हुआ है गाइज? दो दिन पहले मैं उससे मिला था। दो दिन पहले मैं उससे मिला था। गाइस हो सकता है आपको कुछ डिस्टर्बेंस की आवाज सुनाई दे रही होगी, बस you focus on the video, right, क्योंकि यहाँ पे बा-, ऊपर गाइस ऊपर के फ्लोर में कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। सो, दो दिन पहले मैं उससे मिला था। अब मुझे बताओ काम क्या है? मिलने का। कब मिला था? दो दिन पहले। Guys before the time action was done. किसी समय से पहले अगर एक्शन पूरी हो गई हो तो कौन सा टेंस आता है? Past perfect tense, right guys? Past perfect tense. Guys मैंने टेंस को इसको अलग-अलग पढ़ाया हुआ है और ये प्रेजेंट परफेक्ट, सिंपल पास्ट और पास्ट परफेक्ट, इन तीनों टेंस पे एक सेपरेट वीडियो भी बनाया हुआ है। आई बटन में भी लिंक दे दूंगा गाइस, उसको जाके अलग से देख लेना, डिटेल्स में पढ़ना है उसको। तो दो दिन पहले मैं उससे मिला था, इसका आंसर क्या बनने वाला है? तो इसका आंसर बनेगा इसका पास्ट परफेक्ट। तो इसका आंसर बनेगा वी, सॉरी मैं उससे मिला था ना, तो I had met her, I had met her before two days. Okay, अगला एग्जाम्पल कहता है सात, गाइस सात सालों से। तो गाइस मैंने यहाँ पे वर्षों लिखा हुआ है, मतलब वही सात सालों से सात सालों से हम एक दूसरे को जान रहे हैं या हम एक दूसरे को जानते हैं। तो गाइस काम क्या हो रहा है? जानने का, नो। लेकिन कब से एक क्रिया कब से चली आ रही है? तो ये क्रिया सात साल से चली आ रही है। मतलब ये एक्चुअल में शुरू कब हुई थी? पास्ट में शुरू हुई, सात साल पहले जानना शुरू किया, अभी भी एक दूसरे को जान ही रहे हैं और फ्यूचर में कब पूरी होगी? There is no end. तो ये बनेगा guys present perfect continuous tense. क्या बनने वाला है? Present perfect continuous tense. क्यों ऐसा? क्योंकि पास्ट में कोई क्रिया शुरू हुई, प्रेजेंट में भी चल रही है and there is no end in future. तो ये बनेगा present perfect continuous tense. तो इसका आंसर बनने वाला है we have been knowing each other for seven years, for seven years, right guys. तो ये था एट नंबर का एग्जाम्पल। अगले एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं और क्या लिखा हुआ है, कुछ सालों बाद हम फिर मिलेंगे, कुछ सालों बाद हम फिर मिलेंगे। तो मिलने का काम हो गया या बाकी है? होना बाकी है, फ्यूचर को बता रहा हूं। तो फ्यूचर में तो गाइस एक ही आता है क्या? Simple future tense. गा गे गी, मिला नहीं हो अभी, मिलूंगा, थोड़ी एक्शन होना बाकी है। तो इंग्लिश में होगा we will meet after some years, we will meet after some years, right. याद रखना guys, we will meet after some years, okay. अब गाइस आप बोलोगे सर वी के साथ आप विल बोल रहे हो, क्या वी के साथ आप सर विल बोल रहे हो? हमारे स्कूल में तो सिखाया जाता है वी के साथ शैल आता है और आप तो सर विल बोल रहे हो। गाइस इसका भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, लेकिन आपको बता दूं विल आएगा या शैल आएगा इसका थंबनेल मैंने वीडियो बनाया हुआ अलग से। तो मॉडर्न इंग्लिश में हम ज़्यादातर क्या बोलते हैं, विल बोलते हैं, शैल को कंसिडर करते नहीं है, राइट। तो हमको ज़्यादातर क्या बोलना है, विल ही बोलना है। तो क्या बनेगा, we will meet after seven और आफ्टर सम ईयर्स। अब गाइस इस वीडियो का एक लास्ट एग्जाम्पल है, वो क्या लिखा हुआ है, मैं हमेशा तुम्हारा इंतजार करूंगा। तो गाइस मैं हमेशा तुम्हारा इंतजार करूंगा। अब ध्यान से सुनना, क्या मैंने इंतजार मतलब होना बाकी है या अभी करूंगा मैं? तो करूंगा गाइस, हमेशा आपका इंतजार करूंगा। कब तक करूंगा नोबडी नोज, राइट। तो गाइस मैं हमेशा तुम्हारा इंतजार करूंगा, ये भी क्या है, सिंपल future tense, राइट। आपने बोला होगा ना अपने अपने बेस्ट फ्रेंड को कभी ना कभी ये सेंटेंस, मैं हमेशा तुम्हारा इंतजार करूंगा। तो गाइस इसका आंसर क्या बनने वाला है? तो इसका आंसर बनेगा I will always wait for you. क्या बनेगा? I will always wait for you.
तो गाइज ये था हमारा लास्ट एग्जाम्पल और इस तरह से हमने गाइज इस वीडियो में डिस्कस किया है IDENTIFICATION of Tenses, tenses को आखिर में पहचानना कैसे है। तो गाइज आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा। और अगर आज का लेक्चर आपको समझ में आया है और कुछ वैल्यू ऐड हुई है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना, ताकि मुझे ये पता चल सके कि tense practice पे पार्ट वन और पार्ट टू, पार्ट थ्री बनाने की मुझे ज़रूरत है या नहीं है। Right, so till then keep learning and keep sharing. Thank you.